भारत मेरह समय और प्राचीन मंदिरों की कोई कमी नहीं है। एक ऐसा ही मंदीर है जो उत्राखंट से करीब 14 किलोमिटर की दूरी परिस्थित है। जहां हर दिन चमतकार होता है। जिसे देखकर लोग हैरान हो जाते हैं। दरसल इस मंदीर में मौझूद माता की मूर्टी दिन में तीन बार रूप बदलती है। मूर्टी सुबह में एक कन्या की तरह, दोपहर में युवती की तरह और साम में बुड़ी महिला की तरह नजर आती है। इस मंदीर को धारी देवी मंदीर के नाम से जाना जाता है यहां मंदीर जील के ठीक पीचो बीच स्थित है देवी काली को समर्पित इस मंदीर के बारे में यहां माननेता है कि यहां मौजूद माधारी उत्राखंड के चार धाम की रक्षा करती है एक पौरानिक कथा के अनुसार एक बार भीसन बाड़ से मंदीर बह गया था साथी उसमें मौजूद माता की मूर्ती भी बह गई थी वह धारो गाउ के पास एक चटान से टतरा कर रूप गई कहते हैं उस मूर्ती से इस्वरिय आवाज निकली जिसने गाउवालो को उसी जिखा पर मूर्ती स्थापित करने का निर्देश दिया इसके बाद गाउवालो ने मिलकर माता का मंदीर बना दिया पुजारियों की माने तो मंदीर में माधारी की प्रतिमा द्वापर यूग से ही स्थापित है